Hello everyone, welcome to the Throttle Customs. तो आज हम Honda hornet की चेन को क्लीन करने जा रहे हैं। चेन की स्पेसिफिकेशंस हैं, यह एक ओ रिंग चेन है जिसका साइज़ 47 रहता है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें हम आ, किस लिक्विड को यूज़ करने जा रहे हैं जिससे कि हम चेन को क्लीन करेंगे। तो हम यहाँ पर डीजल और बर्नट ऑयल को बराबरी में मिक्स करके गाड़ी की चेन के ऊपर फिल करने जा रहे हैं, जिससे कि गाड़ी की चेन में जो ऑयल डर्ट लगी रहती है और जो कि डर्ट कंपोनेंट्स रहते हैं वो सारे क्लीन हो जाएं। ये प्रोसीजर आपको लगभग दो महीने में अपनी व्हीकल में करवा लेना चाहिए, जिससे कि आपकी चेन की लाइफ इंक्रीज़ हो जाती है और यहाँ पर आपको बेटर एफिशिएंसी और बेटर पिकअप मिलता है। और अगर आप अपनी बाइक बारिश के समय में यूज़ कर रहे रहते हैं तो यह प्रोसीजर आप एक महीने में भी करवा सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी बाइक में कितनी डर्ट लगी रहती है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर चेन को लुब्रिकेशन कैसे किया जाएगा। चेन के लुब्रिकेशन के लिए स्प्रे लुब्रिकेंट्स आते हैं, जिनकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और जहाँ तक हो सके मोटुल ब्रांड को आप प्रेफर करें। चलिए अब बात करते हैं चेन कंपोनेंट्स की। चेन कंपोनेंट्स में यहाँ पर आपको 132 लिंक चेन देखने को मिल जाती है, 47 टीथ रेयर व्हील स्प्रॉकेट देखने को मिल जाता है और 15 टीथ गियर बॉक्स स्प्रॉकेट देखने को मिल जाता है, जो कि अभी क्लीन करा जा रहा है। गियर बॉक्स स्प्रॉकेट के ऊपर आपको एक रबराइज्ड कवर देखने को मिल जाएगा, जो कि नॉइस रिड्यूस करने के लिए लगाया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं चेन के वेट की। तो चेन का वेट 2.4 केजी होता है और इसका डायमीटर 8 mm होता है। इस चेन का प्राइस आपको लोकल मार्केट में लगभग 1100 से 1500 रुपये के बीच में देखने को मिल जाएगा। ऑनलाइन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। और आप इस चेन को क्लीन करने के लिए जो वायर ब्रश रहते हैं उनको अवॉइड कीजिए, और जो आप अपनी बाइक की चेन पे किसी भी तरीके का एसिड यानी बैटरी एसिड या फिर किसी भी अलग तरीके का एसिड आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ने देना है, जिससे कि चेन ख़राब हो सकती है। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपकी बाइक की चेन में प्ले कितना रहना चाहिए। तो यहाँ पर 25 टू 30 mm यानी 2.5 टू 3 सेंटीमीटर का प्ले आपको आपकी बाइक में, बाइक की चेन में हमेशा रखना है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं चेन मटेरियल और स्प्रॉकेट मटेरियल की। तो यहाँ पर chain material high grade stainless steel use किया जाता है। उसके बाद स्प्रॉकेट मटेरियल जो है वो standard mild steel material use किया जाता है। और